अब हम यहाँ पे पढ़ने जा रहे हैं valence electrons के बारे में, उसके बाद हम यहाँ पे पढ़ेंगे valency के बारे में। तो देखते हैं यहाँ पे valence electrons होता क्या है। The electron present in the outermost shell of an atom are known as valence electron. जो हमारा आउटर मोस्ट शेल में हमारा जो इलेक्ट्रॉन बच जाता है उसी को हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, valence electrons बोलते हैं। जैसे कि हमारा आउटर मोस्ट शेल यहाँ पे एम है, इसमें हमारा क्या बचा है, एक इलेक्ट्रॉन बचा है, तो इसका जो valence electrons होगा वो भी हमारा यहाँ पे क्या होगा, वन होगा। इसको एक और एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लो कि मैं यहाँ पे कार्बन लेता हूँ, कार्बन का जो हमारा इलेक्ट्रॉन होता है वो हमारा यहाँ पे क्या होता है, छः इलेक्ट्रॉन होते हैं और इसका एटॉमिक नंबर भी यहाँ पे सिक्स होता है। तो इसमें जो यहाँ पे शेल भरेंगे वो यहाँ पे कुछ इस प्रकार भरेंगे, के और एल। के यहाँ पे दो भरेंगे क्योंकि यहाँ पे के की जो हाईएस्ट कैपेसिटी है वो टू इलेक्ट्रॉन्स की है और एल की यहाँ पे जो हाईएस्ट कैपेसिटी है वो यहाँ पे एट है, पर हमारे पास इतने इलेक्ट्रॉन्स तो बचेंगे नहीं, हमारे पास यहाँ पे सिर्फ चार बचेंगे। तो इसका मतलब जो इसका valence electrons होगा वो यहाँ पे क्या होगा, चार होगा। चार इसका यहाँ पे क्या होगा, valence electrons होगा। और अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं इसकी valency की। तो valency यहाँ पे क्या होती है, कभी-कभी valence electrons की सेम होती है और कभी-कभी यहाँ पे डिफरेंट होती है। हम यहाँ पे दोनों की बात करेंगे। सबसे पहले मैं यहाँ पे इसकी डेफिनेशन पढ़ लेता हूँ। The capacity of an atom of an element to form chemical bonds is known as its valency. तो यहाँ पे क्या होती है valency, उसमें यहाँ पे कैपेसिटी होती है केमिकल बॉन्ड बनाने की, उसी को यहाँ पे क्या बोलते हैं, valency बोलते हैं। इसको हम यहाँ पे बेटर एग्जाम्पल से समझ पाएंगे। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे इसकी valency की बात करूँ कार्बन की, तो कार्बन में यहाँ पे valence electrons तो यहाँ पे क्या होता है, सिक्स होता है, बट इसकी valency यहाँ पे क्या होगी, इसकी valency यहाँ पे इसको सेटिस्फाई कितने इलेक्ट्रॉन्स पे हो रहा है उस पे डिपेंड करती है। जैसे कि हमारा यहाँ पे एल शेल है, एल यहाँ पे क्या करेगा, फोर इलेक्ट्रॉन्स लेगा या फोर इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे लूज करेगा, जब भी तो यहाँ पे सेटिस्फाई हो पाएगा, क्योंकि जो हमारा एल शेल है इसमें हमारा एट इलेक्ट्रॉन्स होना जरूरी है, या ये तो बिल्कुल जीरो हो जाए या इसको एट कर ले। तो इसकी जो यहाँ पे valency होगी वो यहाँ पे क्या होगी, फोर होगी। इसकी valency यहाँ पे क्या होगी, फोर होगी। और यहाँ पे नॉन मेटल और मेटल पे भी एक स्पेसिफिक पॉइंट है, वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। उससे पहले मैं यहाँ पे एक और एग्जांपल ले लेता हूँ। जैसे कि मैं यहाँ पे सोडियम की बात कर लेता हूँ। सोडियम मतलब इसका सिंबल एन ए होता है। इसका जो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन होता है वो यहाँ पे इलेवन होता है। इलेक्ट्रॉन मतलब यहाँ पे एटॉमिक नंबर के बराबर ही होगा, तो इलेवन इसका एटॉमिक नंबर और इलेक्ट्रॉन दोनों ही होता है। तो यहाँ पे क्या होगा, इसमें के एल एम, तो इसमें जो हमारा के शेल है वो हमारा कितना भरेगा, टू। एल हमारा यहाँ पे कितना भरेगा, एट। एट टू यहाँ पे कितने हो गए, टेन हो गए। ये यहाँ पे फुल्ली सेटिस्फाई हो रहा है, बट जो एम है वो यहाँ पे एक बच जाएगा क्योंकि यहाँ पे इलेवन है यहाँ पे। तो इसका मतलब यहाँ पे बोला क्या था इसकी डेफिनेशन में, ये यहाँ पे केमिकल बॉन्ड बनाने की जो कैपेसिटी होती है इसी को यहाँ पे valency बोला गया है। तो इसमें केमिकल बॉन्ड जब बनेगा, ये यहाँ पे एम सेल से एक इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, रिलीज कर देगा। क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन रिलीज कर देगा।
और जैसे ही यहाँ पे ये एक इलेक्ट्रॉन रिलीज करेगा और ये के और एल जो शेल है वो यहाँ पे सेटिस्फाई होंगे और केमिकल बॉन्ड बन जाएगा हमारा। तो इसका मतलब जो यहाँ पे valency होगी वो यहाँ पे क्या होगी, इसकी वन होगी, क्योंकि इसने यहाँ पे क्या करा, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे क्या करा, लूज कर दिया। तो कितना गेन करेगा कितना लूज करेगा उस पर ही यहाँ पे valency डिपेंड करती है। किस पे डिपेंड करती है, कितना वो गेन कर रहा है कितना लूज कर रहा है। अगर मैं यहाँ पे कार्बन की बात करूँ, अगर यहाँ कार्बन यहाँ पे फोर इलेक्ट्रॉन लूज करेगा तो ये यहाँ पे टू सेटिस्फाई हो जाएगा, अगर ये यहाँ पे फोर गेन करेगा तो एल सेटिस्फाई हो जाएगा। और यहाँ पे गेन और लूज पे भी यहाँ पे चार्ज डिपेंड करता है। अगर कोई एलिमेंट अगर इलेक्ट्रॉन ले रहा है तो उस पर नेगेटिव चार्ज आएगा, अगर वो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन किसी को दे रहा है तो उस पर पॉजिटिव चार्ज आएगा। तो ये भी आपको यहाँ पे याद रखना है। अब मैं यहाँ पे इसके दो पॉइंट बता देता हूँ जो कि काफ़ी मेन पॉइंट है। सबसे पहला जो पॉइंट है यहाँ पे क्या है, valency ऑफ मेटल, क्योंकि यहाँ पे जो valency ऑफ मेटल है वो यहाँ पे अलग डिपेंड होती है, नॉन मेटल अलग डिपेंड करता है। तो सबसे पहले यहाँ पे valency ऑफ मेटल की बात कर लेते हैं। Valency ऑफ मेटल हमेशा नंबर ऑफ valence electron के बराबर ही होगी। Valency ऑफ मेटल किसके बराबर होगी, नंबर ऑफ valence electrons के बराबर होगी। इसको भी मैं यहाँ पे एग्जाम्पल से समझा देता हूँ। जैसे कि यहाँ पे हमारा सोडियम क्या था हमारा, जैसे कि मैंने यहाँ पे सोडियम ले रखा है, सोडियम हमारा यहाँ पे क्या है, मेटल है, और इसकी यहाँ पे valence electrons यहाँ पे क्या होगा, एम शेल का आउटर मोस्ट ऑर्बिट, इसमें यहाँ पे वन है, तो इसका valence electrons भी वन होगा और जो इसकी valency होगी वो भी यहाँ पे क्या होगी, वन होगी। सेम यहाँ पे मैग्नीशियम के साथ होगा। मैग्नीशियम यहाँ पे क्या होता है, ट्वेल्व होता है, इसमें भी हमारा यहाँ पे K L M two eight two, तो इसका यहाँ पे valence electrons भी टू होगा और इसकी valency भी यहाँ पे क्या होगी, टू होगी। बट नॉन मेटल में यहाँ पे ऐसा नहीं होता। तो यहाँ पे मैं बात कर लेता हूँ valency ऑफ नॉन मेटल की। Valency ऑफ नॉन मेटल ये हमारे यहाँ पे क्या होता है, eight minus number of valence electron, eight minus number of valence electron होता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि मैं यहाँ पे ऑक्सीजन लेता हूँ, क्या लेता हूँ यहाँ पे ऑक्सीजन। ऑक्सीजन में जो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन होता है वो यहाँ पे एट होता है, मतलब एट एटॉमिक नंबर की बात कर लो या इलेक्ट्रॉन की बात कर लो सेम ही है। और इसमें जो यहाँ पे के और एल शेल है वो हमारा कितना भरेगा, यहाँ पे के में टू भरेगा और एल में यहाँ पे सिक्स भरेगा। कितना भरेगा यहाँ पे, सिक्स भरेगा। इसका जो हमारा यहाँ पे valence electrons है वो यहाँ पे क्या है, सिक्स है, बट इसकी valency यहाँ पे सिक्स नहीं होगी और ऑक्सीजन हमारा यहाँ पे नॉन मेटल है, तो इसकी valency यहाँ पे क्या होगी, eight minus number of valence electron. Valence electron इसमें यहाँ पे क्या है, सिक्स है, और इसको यहाँ पे क्या करना है, eight minus number of valence electron करना है, तो इसकी valency यहाँ पे क्या होगी, eight minus six equal to two, तो ऑक्सीजन की valency यहाँ पे क्या होगी हमारी, टू होगी।
तो होप आपको यहाँ पे डिफरेंस और सिमिलरिटीज़ पता चल गई होंगी। सिमिलरिटीज़ जब होगी जब यहाँ पे मेटल होगा, और यहाँ पे डिफरेंस यहाँ पे क्या होगा जब नॉन मेटल होगा। नॉन मेटल में हमें अगर valency निकालनी है तो हमें 8 minus number of valence electron करना पड़ेगा। अगर हमें valency मेटल की निकालनी है तो वहाँ पे बिल्कुल चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, वो हमारा यहाँ पे वैलेंस इलेक्ट्रॉन के बराबर ही होगा। होप आपको यहाँ पे दोनों चीज़ अच्छे से क्लियर हो गई होगी। अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम रह जाती है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ।